लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और ट्रेल आइकून को प्रेस करें कजरी हम अज समें कि एक गजिरी के वेखें स्लब्स का करते तुम है प्रसता में अपने अपने फैघेङ्ट अपने इसजनें कि अगाओ कि अधि मै रहे कि हुट बढ़ी आ तुम्हारी कोई बात नी सुनना जाते है हम तुम को जूट का है बोलोगी कि हम तुमको लागूसा मार रहते हैं अले हम ने तो धीरे से गाल चुवा था तुम्हारी कितना जोर का तुम्हारी कि पूरा गाल अभी तक लाल है अगे तो गाल चुवा था हम अपने बायों को जरूरी बता कि रहेंगे अरे आइसा मत करो वो देशी तमांचा और बं लेके आएंगे अमको उला देंगे फिर तु तु तो भी धुआ हो जाएगी अरे ये सिंदूर पुझाएगा चूली तूट जाएगी ये तेको जी तेको चुआ हो जो हम तुमारी इन सब आतों में नहीं आने वाले हम अपने बायों को यह उपताएंगे कि तु ने जलाद अकसा हे बन गए अब तुम इसना काहे रो रही हो अरे वह हमारी मजबूरी थी हां जो हम तुम को थप नमारे तुम वह प्रशां को घर से निकाले दे रह करें अब यह दो वह रहेगा यहां तुम अपनी बीभी से जादा प्यारें के अपनी युप दbay आधर देखो कज़री ऑइसी बात नीकिधर देखो अरे तुम को हमारी जयान है हमारी पत्नी है अर द्गनी है तुमको एंषिघी बटेच 듯 Almुण को पत्ती मेरे अरे पत्ती म वारे गाल पे अकेदे तप्रा मारा है सच्छी, जोट से लग गई कहा? और ने तक अच्छा, तुम भी हमको मार लो, मार लो हमको, और हिसाब बराबर कर लो अच्छा, और यह क्या क्यों है, पांगवाण मारे तैनलग्या तुम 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 अओमार भागवान हो, पत्ति होजिक और हमारी दीदी दीदी, सुभाब को जल्दी तो नहीं जाना? देखिये न, रात कितनी हो गई है और हम लोग अपर बात ही कर रहे हैं. सुभा की कोई टेंशन नहीं जाना, मुझे कहीं नहीं जाना. अराम से उठेंगे. हाथ तुम्हें क्या कह रही थी? सुभा की शादी ते बार रहे हैं. हाँ, शुभा की शादी देखो न, शुभा को कितना अच्छा जीवन साथी मिला है, कितनी अंडिस्टेंडिंग हैं तोनों में, नो प्राब्लम्स. मांसी, तुम्हें भी शादी कर लेनी चाहिए. मुझे? लेकिन क्यों? देखो, अभी तुम्हारी उम्र है. एक अच्छा जीवन साथी मिल जाए, तो जिन्दगी खुबसूरत हो जाती. क्या दीदी, आप भी न, मम्मी और उमिला दीदी के तरफ शादी की सला देने लगी? तो क्या तेरे शादी का कोई इरादा नहीं है? सारी जिन्दगी अकेली रहेगी? कुवाली? रहूंगी या नहीं रहूंगी? लेकिन शादी के बारे में मैंने ऐसा कुछ नहीं सोचा है शादी मेरी लाइफ की प्रायोर्टी नहीं है. मानसी, ये शादी और ब्या समय रहते ही करनी चाहिए. उम्र और वक्त बीच जाने के बाद इसका कोई मतलम नहीं है. दीदी, शादी की जरूरत मुझे कभी महसूस नहीं होती. और शादी करके किसको कितना सुख मिल गया है? वो मैं अपने आसपास देखी रही हूँ. जो दूसरों का अनुभाव है, वही तुमारा हो ये जरूरी तो नहीं. जिन्दगी के तुजर्बे आपके अपने होने चाहिए. सिफ तजर्बा और अनुभाव लेने के लिए मैं ये शादी की रसमे नहीं भाओ. ये मुझ से न मैं तो यही मनाऊंगी कि बहुत जल्दी तुझे तेरी पसंद का लड़का मिल जाए. चलो बहुत सरी बाते हो गई, अब चलके सोते हैं. हो सकता है कि आज सबने में वो ही लड़के से तुमारी मुलाकात हो जाए. दीदी, आप भी हो. आज तुसुन, वो खिड़की बंद मुला करेका बंदाए. लड़के साथ. अज़के सबसे तुमारी मुला की बंदाते हैं. हुआ है. हुआ है. कहा रही है अब यह आती ही हो गई अरे यह वहां क्यों रूप गए कि मैं देख सी हुआ अरे सबीना तुम रुक क्यों गई आप बैट कर बाते करते हैं आप अपने पती को लेके क्यों आई है मेरा मतलब है जब मैंने आपसे फोन पर बात की थी तो आपने तो मुझे नहीं बता कि आप अपने पती के साथ आ रही है तो क्या हुआ तुम्हें उनके सामने आने में जिजब क्यों हो रही है दरसल बात यह है कि वो खुद तुम से मिलना चाहते हैं क्यों वो मुझे क्यों मिला चाहते हैं मैंने उन्हें तुम्हारे बारे में सब कुछ बता दिया है वो तुम से बात करना चाहते हैं देखिए उर्मिला जी आपको मुझे से हमदर्दी हो सकती है लेकिन आपके पती को नहीं सबीना मुझ में और मेरे पती में कोई फर्क नह मेरे पती ऐसे नहीं है अर्मिला जी मुझे भी लगता था यह मेरा पती भी औरों की तरह नहीं है मेरा पती मेरा जिन्दीगी भर साथ मेगा लेकिन आपको तो पता ही है कि क्या हुआ देखो Sabina यहाँ पर रेस्टरॉण के बीश में खड़े खड़े हम बाते नहीं कर सकते तुम आओ वहाँ पर चलो इत्मिनान से बैठ कर बाते करते हैं कम आओ आओ निशान यह सबीना है और सबीना यह मेरे पती है निशान हम मिल चुके हैं शहरा भूल रहे हैं प्लीस बेठो बेठो कर सत्षय करते हैं कर 15 दो कि फार बेठों के धड़ब यह टोनफ यह पर नहींगर करे दो प्लीस कारी बेठों मिल भूल कम प्लीस को रहे होगे हैं कि अडह हैं करिają One kop वो औरमिला ने बताया कि आपके कुछ प्रॉबलम्ज है देखे रहे गोर्ए में जानते तो है नहीं मतलब आप कॉन है आपका घर कहा है आपके पती कॉन है हम सिर्व इतना जानते हैं कि आपका नाम सभीना है आप हमारी गाड़ी से टक्राइए थी उसके बाद उर्मिला से आपने अपनी प्रॉब्लम्स बताई थी इतना बहुत है और क्या जानना है कुछ नहीं मतलब अगर हमें कुछ पता चल सके तो हम इनके पती को ढूंडे में म कर जो कुछ भी हो देखिए सबीना जी मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूं कि कि जिस तरह पुर्मिला ने आपसे हमदर्दी जताई आपकी मदद के लिए तैयार हो गई यह इसका अपना सभाव है किसी का दूखिस से देखा नहीं जाता लेकिन लेकिन क्या मुझे बात तो खतम करने दोर मिला कि दूसरों की सेवा करना पर उपकार करना सब कुछ ठीक है लेकिन आप जिन मुश्किलों में हैं आपकी परिशानी एक दिन की नहीं है आप माँ बनने वाली है और आपके सामने आपके बच्चे के फ्यूजर का सवाल है और आपका यहां कोई है भी नहीं अपना अब ऐसे में कोई आपकी कब तक मदद कर सकता है मतलब आप समझ रही ना मैं क्या कहना चाहता हूं आपसे सबीना तुम चुप क्यों हो कुछ बोलती क्यों नहीं वर्मिला इस वक्त इनके बोलने से ज़ादा जरूरी है कि ये मेरी बातों को समझें देखिया आप मेरी सलाम मानिये तो आप किसी महिला आश्रम में चली जाएगे इस शहर में तमाम ऐसी जनस्थाय हैं जो इस तरह की बेसाहरा ओर्तों को सहरा देती है और पूरी मलत करती है वहाँ अपने बच्चे को विजन दे सकती है कर देखिया कर देखिया कि सबीना रुक जाओ सबीना बात तो सुनो मैंने अपसे कहा था ना कि सब मर्द एक जैसे होते हैं एक पती और एक बाप होते हुए भी वो मेरा दर्द नहीं समझ सकते कभी नहीं कर निशान तुम्हें क्या जरूरत थी उसे ऐसी सला देने की अगर उसे ऐसे किसी जगह पर जाना होता तो यहां पर क्यों आती हमारी मदद मांगने हमारी सला लेने मैं तो उसकी भले की बात कर रहा था क्या भलाई कौनसी भलाई किसी की दुखते जखम पर चोट पहुचाने वाली बात है ये और तुमने भी यही किया है चाहिद सबीना ठीक ही कहती है सारे मर्द एक जैसे होते हैं प्रशांत मोधी का नाम क्यों लेती हो तुम्हेदी वो पुरी रात से हमारे घर के बाहर ख़ड़ा है हाँ देदी मैंने कल रात भी उसे वही ख़ड़ा देखा और अब भी वही ख़ड़ा है ओ माइ गौड लेकिन यह सब क्यो कर रहा है दीदी मेरी तो कुछ समझ में नहीं यह रहा यह सब करके आखे वो क्या जदाना चाहता है तो मैं पूरा यकीना कि वह रात से यही ख़ड़ा है अब दीदी रात को खिड़गी बंद करते समय मैं नहीं ख़ड़ा देखा ओ फो तो तुमने मुझे बताया क्यों नहीं मांसी दीदी मैं आपको डिस्टर्ब नहीं करना चाहती दीदी मैंने सोचा की रास्ता से गुजरता रुग गया होगा चला जाएगा लिकिन ओ तो अच्छा थीग है मैं दिखते हूं आओ तुम कम तो मैं इसकी दिवानगी तो बढ़ती जा रही है अगर वक्त रहते इसका इलाज नहीं किया ना तो ये बिमारी ला-इलाज हो जाएगी मैं जाती उससे पाग नहीं दीदी आपने चाहिए तो क्या तुम जाओगे इसे बा खड़ा है आखिर उससे पूछ उससे ही वह चाहता क्या है तो रुख